Hello, good afternoon everyone. This is Amit Pawar from Power Within Psychology और आज हम लोग डिटेल में बातचीत करेंगे RML Hospital में MPhil in Clinical Psychology pursue करने के बारे में। सो, हम लोग कंप्लीट डिटेल लेंगे 2024 के एप्लीकेशन डिटेल्स की, जिसके अंदर हम लोग बातचीत करेंगे कि क्या टाइमलाइन है, क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज हैं, बेसिकली एग्ज़ाम किस तरीके का होता है, कितने क्वेश्चंस आएंगे, क्या Syllabus होगा, और एंड में हम लोग कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे जो लास्ट RML के एग्जाम्स हुए थे 2022, 2021 और 2020 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में। साथ ही साथ में हम लोग बुक रिकमेंडेशंस देखेंगे कि अगर कोई व्यक्ति स्पेसिफिक यूनिट्स या चैप्टर्स को टारगेट करता है तो उसके लिए कौन सी बुक्स अच्छी रहेंगी। इन सब चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो सभी लोग ज्वाइन इन कर जाइए और फिर हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं RML Hospital के MPhil in Clinical Psychology program के बारे में। सो RML Hospital जो है वो one of the most prestigious institutes के अंदर आता है, जो कि न्यू दिल्ली में है। साथ ही साथ में RML की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है जो कि Psychology की हिस्ट्री या Clinical Psychology की हिस्ट्री में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देश में आज़ादी से पहले बना और शुरू हुआ ये हॉस्पिटल आज भी एक इंपॉर्टेंट रेलेवेंस रखता है। ओके, सो मूविंग फॉरवर्ड हम लोग इसी चीज़ के बारे में कंप्लीट एडमिशन इंफॉर्मेशन की बातचीत करेंगे और साथ ही साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इसी के। आगे बढ़ते हैं और इन सब चीज़ों से पहले हम लोग आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप लोग MPhil in Clinical Psychology की preparation करना चाहते हैं या सिर्फ 2024 के जो अभी एग्जाम्स आने वाले हैं उनको टारगेट करना चाहते हैं, उसके लिए क्रैश कोर्स, और अगर आप लार्जर लेवल पे 2025 के एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं तो उसके लिए MPhil in Clinical Psychology, UGC NET JRF, Masters in Psychology, GATE Psychology, PhD in Psychology और बाकी के तमाम Psychology के एंट्रेंस एग्जाम्स की complete preparation Power Within Psychology कराता है, जिसके बारे में आप डिटेल्स ले सकते हैं हमारी Power Within Psychology app से। ये ऐप आपको ऐप स्टोर पर, प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, जहां पे आप पेड कोर्सेज भी देख सकते हैं और कोर्सेज के अंदर जाके Free Demo कंटेंट भी देख सकते हैं, जिसके अंदर कंप्लीट लेक्चर्स कवर्ड हैं, प्लस आपको फ्री टेस्ट सीरीज और Free Demo स्टडी मटेरियल भी देखने को मिलेगा। इस चीज़ के बारे में अगर आपको कुछ भी सहायता चाहिए, टीम से डेमो लेना हो, कुछ भी इंफॉर्मेशन अपने एग्जाम से संबंधित या अपने करिकुलम से संबंधित या किसी तरीके का सपोर्ट आपको चाहिए हो, तो आप हमारी सपोर्ट टीम को कॉल कर सकते हैं एट 8013666663। जी। सो, अगर आप हमारे टॉपर्स की डिटेल्स चाहते हैं, Masters in Psychology की, NET JRF की, हमारे फैकल्टी के डिटेल्स के बारे में, MPhil in Clinical Psychology, GATE के, NET JRF के, PhD के, D triple S B के, आपका जो निप्सिड के एग्ज़ाम्स होते हैं उन सबके अगर डिटेल्स आप चाहते हैं तो वो सब आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे, जिसके लिए आप Power Within Psychology dot com पर जाकर सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको बता रहा था कि MPhil in Clinical Psychology की preparation के लिए SAFALTA क्रैश कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, जो हाइब्रिड मोड में ऑफर करता है कंप्लीट कोर्स की preparation, जिसके अंदर रिकॉर्डेड वीडियो साथ ही साथ में लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी, जिसमें आपका क्लिनिकल डिसऑर्डर्स की क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, साइकोथेरेपी की क्लासेस आपकी मंडे से शुरू होंगी। तो आपको कुछ भी डिटेल्स चाहिए हो आप टीम से कनेक्ट कर सकते हैं SAFALTA क्रैश कोर्स के बारे में। डेमो लेक्चर्स देखने हो तो आप उसके लिए ऐप पर जा सकते हैं। उसी तरीके से संकल्प का क्रैश कोर्स NET JRF 2024 जून को टारगेट करते हुए बनाया गया है। इसके बारे में भी कंप्लीट डिटेल्स आप हमारी वेबसाइट या हमारी टीम से या हमारी ऐप को डाउनलोड करके ले सकते हैं। इसी तरीके से LAKSHYA 2024 जो अदर एग्जाम्स आपके CUET के अलावा बच गए हैं उन एग्जाम्स की preparation के लिए क्रैश कोर्स है, और फुल प्रोग्राम्स जो हैं, जो आपके Integrated कोर्सेज हैं, उनकी डिटेल्स भी आप हमारी ऐप और टीम से कनेक्ट करके ले सकते हैं। अगर आपको MPhil in Clinical Psychology के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस चाहिए अपनी प्रैक्टिस के लिए, आप थ्योरी और कंटेंट का भी सपोर्ट चाहते हैं, तो MPhil in Clinical Psychology की Power Within की बुक सीरीज, जो कि आपको 4 बुक्स की फॉर्मेट के अंदर मिलती है, जिसमें आपके पूरे Syllabus कवर्ड हैं, आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, यूनिट वाइज हैं, फुल पेपर हैं, वो सब कुछ आपको अमेजॉन पे अवेलेबल मिल जाएगा। आप अमेजॉन पर MPhil in Clinical Psychology या Power Within MPhil books अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ये सारी की सारी डिटेल्स वहां पे मिल जाएंगे। अब शुरू करते हैं मेन मुद्दा इस इंटरैक्शन का, जो कि है RML Hospital के MPhil in Clinical Psychology program के बारे में। तो RML Institute के पहले तो नाम को लेके कुछ क्वेरीज कंसर्न्स रहते हैं, उसको एड्रेस कर लेते हैं। जब हम RML की बातचीत करते हैं तो कुछ नाम सामने आते हैं, जैसे PGIMER, जैसे आपका RML Hospital, doctor Ram Manohar Lohia hospital, आपका Atal Bihari Vajpayee Institute of Medical Sciences यानी कि A B V I M S, P G I M E R और आर एम एल। तो जब भी कभी आप ये नाम देखते हैं तो आप ये मान के चलिए कि हम एक तरीके से सेम ही संस्थान की बात कर रही हैं। तो इंस्टीट्यूट जो RML hospital है, क्योंकि इतना प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट है, बहुत सारा हेरिटेज वैल्यू साथ में रखता है, तो काफ़ी प्रोग्राम्स को कोलैबोरेटिवली हैंडल करता है, जिसमें आपके UG programs, PG programs, MPhil programs, all other programs को करता है। हमारा मेन फोकस जो है वो आपका आरएमएल पे रहेगा। तो आपका Atal Bihari Vajpayee institute of medical sciences and doctor Ram Manohar Lohia hospital, जिसको फॉर्मली विलिंगटन हॉस्पिटल कहा जाता था, ये आज के समय में सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से फुली फंडेड हॉस्पिटल है, जिसका बहुत ही यूनिक हिस्ट्री रही है, प्लस काफ़ी अच्छी फंडिंग गवर्नमेंट से हॉस्पिटल को मिलती है। ये आपका दिल्ली में है और इन्होंने रिसेंटली एडमिशन नोटिफिकेशन निकाला है with collaboration from the Guru Gobind Singh Indraprastha university. क्योंकि आरएमएल एक हॉस्पिटल है और करिकुलम या एडमिशन प्रोग्राम्स ऑफर करने के लिए जिसमें आपको डिग्री मिलती है, उसके लिए आपको किसी यूनिवर्सिटी के साथ में एसोसिएटेड होना चाहिए या एज अ यूनिवर्सिटी अप्रूवल मिला होना चाहिए। जैसे निमहैंस है, निमहैंस को एक यूनिवर्सिटी की तरह भी अप्रूवल मिला हुआ है और वो साथ में हॉस्पिटल भी है। बट आरएमएल के केस में आरएमएल कोलैबोरेट करता है गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के साथ में, जिसमें आपका एडमिशन नोटिफिकेशन, एग्जाम कंडक्शन, सारी की सारी चीजें जो हैं वो आपका गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी कराता है। जो आपके इंटरव्यूज होते हैं उसमें आरएमएल के पैनल्स जो होते हैं वो आपके इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं, फाइनल लिस्ट आती है, सिलेक्शन होता है और आप RML hospital के अंदर अपनी तैयारी करते हैं। तो गुरु गोबिंद सिंह जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव हाफ है of RML institute, of RML hospital, जो कि MPhil in clinical psychology GGSIPU के साथ में देता है। तो ये चीज की क्लैरिटी पहले आपको हो जाए कि आपको जो नोटिफिकेशन मिलेगा उस नोटिफिकेशन में नाम लिखा होगा GGSIU, यानी कि गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, और जो डिपार्टमेंट ये ऑफर करेगा वो RML hospital के अंदर है, जो कि MPhil in clinical psychology का प्रोग्राम ऑफर कर रहे हैं, जिसमें इस सत्र में टोटल तेरह यानी कि थर्टीन सीट्स हैं। MPhil in clinical psychology के लिए क्वेश्चन आया है वीके सिंह जी का, नेट क्वालिफिकेशन जो है वो नेसेसरी नहीं होती है, कंपलसरी नहीं होती है। है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का पार्ट नहीं है ये, ठीक है। तो इस तरीके से हम आरएमएल के इस नोटिफिकेशन के बारे में बातचीत करेंगे जो कि गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी ने निकाला था, जो कि 8 तारीख को निकाला था, 8 अप्रैल को, जिसके अंदर 2024 और 25 यानी कि दो साल का है, तो 2024 से 2026 का जो सत्र है, एकेडमिक ईयर होगा, उस एकेडमिक ईयर के लिए MPhil in clinical psychology को, जो कि centre of excellence in mental health, department of psychiatry, doctor Ram Manohar Lohia hospital, PGIMER Park Street, New Delhi के तहत ये नोटिफिकेशन उन्होंने निकाला है। तो यानी कि आपका जो प्राइमरी स्पेस होगा एकेडमिक्स का, ट्रेनिंग का, वो आपका department of psychiatry doctor RML hospital होगा, न्यू दिल्ली। तो ये सारी की सारी डिटेल्स के अंदर उन्होंने एक हमें टेंटेटिवली बताया है अभी कि 15 मई को ये एग्जाम होगा, जिस डेट में आपको चेंजेस अभी देखने को मिलेंगे। बट इन्होंने जो नोटिफिकेशन पहली निकाली थी, उस पहली नोटिफिकेशन में इन्होंने 15 मई 2024 डेट के तौर पे लिखा था। आगे देखते हैं किस तरीके के चेंजेस इस डेट में आए हैं। तो इसके साथ में सारी की सारी डिटेल्स हम लोग देखेंगे। आगे बढ़ते हैं। जो स्टार्ट डेट है वो आपकी 5 अप्रैल से आपके एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं, जो कि 4 मई तक ये एप्लीकेशन फॉर्म्स आपके कंटिन्यू रहेंगे। उसके बाद में जो डेट है एंट्रेंस एग्जाम की अभी तक, वो आपकी 15 मई 2024 है। उसके अलावा इस प्रोग्राम के लिए जो आपका पूरा का पूरा ओवरऑल एडमिशन कॉस्ट आएगा अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं, तो उसमें आपका ट्यूशन फी पर एनम जो बाद में आपको पता चलेगा, उसके बाद में यूनिवर्सिटी के चार्जेस पर एनम पच्चीस हज़ार, alumni contribution fund one time payment two thousand और आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट वन टाइम का टेन थाउजेंड। तो इसके साथ में जो एडमिट कार्ड होगा एग्जाम का, वो लगभग तीन दिन पहले आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर आपके सेंटर की बाकी की डिटेल्स रहेंगी। अब बात करते हैं MPhil in clinical psychology programme की, जिसका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कोड है 157, जो कि आपका गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी कंडक्ट कराएगा, मैनेज करेगा, और उसी के कोड के तहत इस एग्जाम का ये कोड है। एलिजिबिलिटी की अगर हम बातचीत करें तो इसके अंदर आपकी जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है उसके लिए पचपन परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके Masters में कंपलसरी होना चाहिए, जिसमें एक पेपर कम से कम आपका Clinical Psychology में स्पेशल पेपर होना चाहिए।
उसके अलावा अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से हैं from S C S T P W D category, तो आपके मिनिमम 50% मार्क्स का टोटल होना चाहिए। और अगर किसी ने कॉरेस्पॉन्डेंस से, पार्ट टाइम से या डिस्टेंस से MPhil in Clinical Psychology के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जो स्टूडेंट जिन्होंने अपना masters correspondence part time distance से करा है, वो सब भी एलिजिबल हैं। उसके अलावा जो आपका Syllabus है कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का, उसमें जनरल Psychology, जो बेसिक Syllabus है सभी MPhil का, वही Syllabus यहाँ पे है। General Psychology, developmental Psychology, research stat, social Psychology, motivation and personality, cognitive Psychology, experimental Psychology, social psychological assessment, health Psychology, physiological Psychology, psychopathology and clinical Psychology, आपका neuropsychological assessment and rehabilitation and therapy and psychological interventions. उसके अलावा जो एक अंदाजन डिस्ट्रीब्यूशन है मार्क्स का, ऐसा नहीं है कि ऐसा ही होगा, लेकिन जो एक अंदाजन एस्टिमेटेड दिया हुआ है तो उसमें आपका लगभग 15% जनरल Psychology, 15% चाइल्ड Psychology, 20% Clinical Psychology, 15% research and stats, 5% social Psychology, 15 आपका साइकोलॉजिकल असेसमेंट एंड टेस्ट और बाकी रिमाइंडर बचे हुए टॉपिक्स का हो जाएगा। टोटल सीट्स 13 हैं इस प्रोग्राम के लिए। अब एडमिशन प्रोसेस की बात करते हैं तो आरएमएल के एडमिशन प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। आपका CET का एंट्रेंस एग्जाम होगा, जो कि एंट्रेंस एग्जाम आपका गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी कंडक्ट कराएगा। इस एग्जाम का टोटल वेटेज आपके सिलेक्शन में 90% होगा, यानी कि जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी उस मेरिट लिस्ट में 90% का वेटेज आपके एंट्रेंस एग्जाम का होगा, जो कि बहुत हाई वेटेज है। यानी कि आपके एंट्रेंस एग्जाम का स्कोर एक सिग्निफिकेंट मार्कर होगा आपके सिलेक्शन में। तो इसीलिए आपको इंश्योर करना है कि एंट्रेंस एग्जाम में आपकी परफॉर्मेंस जो है वो बहुत बढ़िया होनी चाहिए। उसके बाद में आपका एक इंटरव्यू होगा जो कि एक पैनल लेगा, जिसका 10% वेटेज होगा, यानी कि आपका 90% मार्क्स लिए जाएंगे, 10% आपके इंटरव्यू का लिया जाएगा, टोटल 100% पे आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। आपका जो भी स्कोर के बेसिस पे 90% का कैलकुलेशन होगा या उसमें 10% जो डलेगा वो राउंड ऑफ नहीं करा जाएगा। अगर मान लो आपका स्कोर बनता है 92.49, तो आपका स्कोर 92.49 होगा, ना कि 92.5 या 92, राउंड ऑफ नहीं होगा।
उसके बाद में ये आपका ऑनलाइन सीबीटी मोड में होगा, यानी कि आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। आपको इंग्लिश लैंग्वेज में मिलेगा ये, इंग्लिश के अलावा और लैंग्वेज में नहीं मिलेगा। टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे आपके पास और दो घंटे का समय होगा इन सौ क्वेश्चंस को करने का। उसके अलावा किसी भी तरीके की नेगेटिव मार्किंग इस टेस्ट में नहीं होगी। तो ये एक रियायत है जो काफ़ी अच्छी स्टूडेंट्स को मिली है। आपका इंटरव्यू के लिए जिनको बुलाया जाएगा उस क्वालिफाइंग क्राइटेरिया के अंदर वन इस टू थ्री का रेशो है, यानी कि एक सीट के लिए तीन बच्चों को बुलाया जाएगा। जो भी रिजर्वेशन कैटेगरीज के हिसाब से आपके सीट्स का बंटवारा बैठता है उस हिसाब से कैटेगरीज में से आपका इस रेशो को फॉलो करा जाएगा। लगभग 40 के करीब आपके टोटल बच्चे इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे। तो आपका जनरल के लिए जिस भी व्यक्ति ने 50% स्कोर से ऊपर उसके मार्क्स आए हैं वो व्यक्ति एलिजिबल होगा इंटरव्यू के लिए। यानी कि कोई भी व्यक्ति जिसने 50% से नीचे स्कोर करा है जनरल कैटेगरी में और रिजर्व्ड कैटेगरी में 45% से नीचे, वो व्यक्ति एलिजिबल नहीं होंगे इंटरव्यू के लिए। तो एलिजिबल होने के लिए आपको टारगेट करना चाहिए कम से कम 60% मिनिमम आपके इतना स्कोर होना चाहिए। तो आपको सिलेक्शन के लिए बहुत हाई स्कोर चाहिए। ज़्यादातर MPhil in clinical psychology के एग्जाम्स में जो सिलेक्शन रेशो है वो 80% से ऊपर जाता है, यानी कि आपको सिलेक्शन के लिए 80% से अबव स्कोर करना चाहिए। तो यहाँ पे क्राइटेरियाज में मिनिमम क्राइटेरियाज पे नहीं अटकना चाहिए हमें। आप मिनिमम क्राइटेरियाज को भी थोड़ा सा बढ़ा के 60% मिनिमम मान के चलो। किसी भी तरीके से अगर इसको मिनिमम एलिजिबिलिटी मानते हुए आप एग्जाम को दोगे तो बड़ा चैलेंजिंग हो जाएगा। ध्यान रखना है कि कम से कम 80% होना चाहिए अगर हमें थोड़ा सा भी चांस चाहिए सिलेक्शन का, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो ऐसे में 80% कम से कम। और सिलेक्शन के चांसेस बढ़ाने के लिए आपका स्कोर 90% अबव तो होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आरएमएल के कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो आरएमएल के अगर 2022 के पेपर की बातचीत करें तो एक सवाल पूछा गया था कि वाइगॉट्स्की के हिसाब से इंट्रा सब्जेक्टिविटी प्रीसीड्स इंटरसब्जेक्टिविटी, क्या यह सही होगा? Children do not engage in intersubjectivity, क्या यह सही होगा? Intersubjectivity and intrasubjectivity are related, ये इंट्रा होगा, intrasubjectivity. Intersubjectivity precedes intrasubjectivity. तो सभी लोग जवाब दीजिए कि क्या सही आंसर इसका होना चाहिए।
सो सभी लोग एक्टिवली आंसर करें और बताइए वाइगॉट्स्की के हिसाब से इन चारों में से क्या सही ऑप्शन होगा, ए, बी, सी या डी। बस जल्दी से आप लोग केवल A B C D type करिए। इस बात को मत सोचिए कि मेरा क्वेश्चन मुझे आता नहीं है, गलत हो जाएगा आंसर देते हुए। आप कंफर्टेबल होके आंसर करिए और कॉन्स्टेंटली क्रॉस चेक करिए कि आंसर सही था या गलत था। ठीक है, <clears throat> ओके, ठीक है, सभी लोग जवाब दीजिए। तो पहला जो आपका क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर आपका होगा डी, इंटरसब्जेक्टिविटी प्रीसीड्स इंट्रासब्जेक्टिविटी। तो वाइगॉट्स्की जो हैं वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट की अपनी थियरी के अंदर कहते हैं कि जो व्यक्ति है वो पहले इंटरसब्जेक्टिविटी यानी कि सोशल लेवल पर चीजें सीखता और समझता है और उसके बाद में उसको पर्सनल लेवल पे सीखता और समझता है। दूसरे में in the teleological stance toddlers can understand A contingencies, B intentions in action, C prior intentions, D mental states such as belief and desires. सभी लोग एक्टिवली आंसर करें। टेलियोलॉजिकल स्टांस, इससे बच्चे कैसे समझते हैं? सभी लोग एक्टिवली आंसर करें। बिल्कुल योगिता, ये टेंटेटिव डेट्स आपकी चेंज होती रहेंगी और आपकी, आपको कॉन्स्टेंटली वेबसाइट को एक्टिवली देखते रहना पड़ेगा ताकि फाइनल डेट्स आपके हाथ में आ जाएं। सभी लोग आंसर करें। तो इसमें आपका आंसर होगा इंटेंशंस इन एक्शन, बी। क्यों सही होगा? क्योंकि जब हम गर्गले के हिसाब से व्यक्ति के, बच्चे के डेवलपमेंट को देखते हैं तो बच्चा टेलियोलॉजिकल स्टांस यानी कि बच्चा जो है वो किसी चीज के आउटकम के बेसिस पे व्यक्ति के इंटेंशन का या एक्शन का अंदाजा लगाता है। यानी कि अगर मान लीजिए एक एडल्ट, मान लीजिए मैं हूं और मैं किसी टॉय को रीच कर रहा हूं, मैं किसी टॉय को शेल्फ से उतारना चाहता हूं। तो एक छोटा बच्चा जो होगा जब वो मुझे देखेगा तो वो केवल मेरे एक्शन को, क्योंकि मेरा एक्शन गोल ओरिएंटेड है, यानी कि मैं जो हूं वो रीच आउट कर रहा हूं ताकि वो टॉय को मैं उतार सकूं, तो इस चीज से बच्चा जो है वो धीरे-धीरे सिंपल लेवल पे ही सही लेकिन चीजों को मीनिंगफुली समझना शुरू कर देता है। तो बच्चा ये नहीं जान पाता कि मैं टॉय इसलिए उतार रहा हूं क्योंकि टॉय अच्छा है, या मैं टॉय इसलिए उतार रहा हूं क्योंकि जो टॉय है, अ, उसको मेरे को किसी यूज में लेके आना है। तो व्यक्ति मेरे बिलीफ्स को, मेरे मेंटल सेट्स को, इन सबको नहीं देख रहा, वो सिर्फ क्या देख रहा है कि मैं एक एक्शन कर रहा हूं रीचिंग आउट का, तो यानी कि मेरा जो एक्शन है वो गोल डायरेक्टेड है, तो जो गोल मेरा अचीव हो जाएगा उस आउटकम के बेसिस पे व्यक्ति जो है, बच्चा जो है, वो चीजों को समझता है। तो ऐसे में इंटेंशंस इन एक्शन, ये, अ, आपका टेलियोलॉजिकल स्टांस के हिसाब से बच्चों को चीजें समझने में मदद करता है। आगे बढ़ते हैं। Who gave the concept of first rank symptoms? First rank symptoms का कॉन्सेप्ट किसने दिया? सभी लोग आंसर करें, सभी लोग आंसर करें। काफी सिंपल क्वेश्चन है। जब भी हम Clinical Psychology की हिस्ट्री या किसी भी चीज को देखते हैं तो बहुत सरल तरीके से आपको ये देखने को मिल जाता है। सभी लोग जवाब दें। बिल्कुल ठीक जवाब, बच्चों को पता है इसका जवाब। तो आपका इसका जवाब होगा कर्ट श्नाइडर। कर्ट श्नाइडर ने आपका फर्स्ट रैंक सिम्टम्स और सेकेंडरी रैंक सिम्टम्स दिए थे, जो कि आपको बेहतर तरीके से बताते हैं कि कौन से प्राइमरी सिम्टम्स वो होते हैं जो हाईली आइडेंटिफाइबल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं स्किज़ोफ्रेनिया से संबंधित। तो ये आपका कर्ट श्नाइडर एक इंपॉर्टेंट नाम है। उसके अलावा एम एल क्रेपलिन भी एक इंपॉर्टेंट नाम है। ये आपको दोनों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद में एक रिसर्च का क्वेश्चन आता है, इसको सभी लोग देखें। A researcher is interested in studying the effect of noise on problem solving abilities, यानी कि एक व्यक्ति जो है वो नॉइज का इफेक्ट स्टडी करना चाहता है प्रॉब्लम सॉल्विंग पे।
of elementary school students, ठीक है, यंग स्कूल स्टूडेंट्स का देखना चाहते हैं। She uses two classes of fourth grade, तो फोर्थ क्लास की दो क्लासेस को वो यूज करती है टेस्ट करने के लिए, यानी कि उन्होंने दो सेक्शंस ले लिए फोर्थ के, सेक्शन ए और सेक्शन बी, और उनको 10 प्रॉब्लम टेस्ट्स दिए, यानी कि 10 क्वेश्चंस या 10 प्रॉब्लम्स उनको दी। When one class takes the test, जब एक क्लास टेस्ट ले लेती है, she turns on a radio keeping it off for the other class. This is an example of, बताइए, तो वो नॉइज इंट्रोड्यूस कर रही हैं, तो बताइए ये किस चीज का एग्जाम्पल होगा। सभी आंसर करें, क्वेश्चन को देखिए और आंसर करिए। सरल क्वेश्चन है, बट एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है वो इसको मुश्किल बनाती है। तो सभी लोग देखिए सामने और क्या आंसर होगा बताइए। ठीक है, तो ज्यादातर बच्चे जो हैं वो ऐसे केस में मार्क करने का प्रयास करेंगे ट्रू एक्सपेरिमेंट। ट्रू एक्सपेरिमेंट क्यों मार्क करना चाहेंगे? क्योंकि सारे के सारे फीचर्स आपको ट्रू एक्सपेरिमेंट के दिखते हैं। कैसे फीचर्स दिखते हैं कि हमारे पास में एक्सपेरिमेंटर ग्रुप है, कंट्रोल ग्रुप है, उसके बाद में हम लोग जो है नॉइज को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, और हमारे पास में एक इंपॉर्टेंट चीज नहीं है कि जब वो दो सेक्शंस को लेती हैं तो ए सेक्शन के अंदर ऑलरेडी स्टूडेंट्स हैं, बी सेक्शन के अंदर ऑलरेडी स्टूडेंट्स हैं। <coughs> तो यानी कि उन्होंने एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट मिस कर दिया। सभी लोग बताएं क्या, बताइए क्या इंपॉर्टेंट एलिमेंट उन्होंने मिस कर दिया, बताइए, सभी बताएं। एक ट्रू एक्सपेरिमेंट के लिए जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है जो इन्होंने मिस कर दी? सभी लोग आंसर करें, एक्टिवली आंसर करें, बताइए बताइए। बिल्कुल रैंडम असाइनमेंट। क्या इंपॉर्टेंट चीज मिस कर दी इन्होंने? रैंडम असाइनमेंट, क्योंकि रैंडमली असाइन नहीं करा कंडीशंस में, यानी कि एक्सपेरिमेंटल और कंट्रोल ग्रुप में रैंडमली असाइन नहीं करा, इसी वजह से रैंडम असाइनमेंट ना होने की वजह से ये ट्रू एक्सपेरिमेंट नहीं हो सकता, क्योंकि ये एक्सपेरिमेंट का गोल्ड स्टैंडर्ड नहीं मीट कर रहा। मगर क्या इंपॉर्टेंट चीज है इसके अंदर, एक्सपेरिमेंट की बाकी एलिमेंट्स एग्जिस्ट करते हैं, जिस वजह से ये एक क्वाजाई एक्सपेरिमेंटल, अ, जो है रिसर्च स्टडी बन जाता है। ठीक है, आंसर करते हैं, आगे चलते हैं। At what age can the Malin's intelligence scale be administered to Indian children? बताइए, बताइए, सभी लोग जवाब दें। बिल्कुल ठीक जवाब। मेलिन्स का इंटेलिजेंस स्केल जो कि वेचलर्स के इंटेलिजेंस स्केल से एडाप्टेड है और one of the popular intelligence scale है जो इंडियन यंग चिल्ड्रन के साथ यूज किया जाता है, उसमें छह साल बी आंसर होगा। तो इसमें आपका छह से पंद्रह साल का जो ब्रैकेट है, छह से पंद्रह साल का जो ब्रैकेट है, ये ब्रैकेट बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, इसको एडमिनिस्टर करने के लिए लगभग दो से ढाई घंटे के करीब का टाइम लगता है और ये एक इंपॉर्टेंट टेस्ट माना जाता है। तो आपका मेलिन्स का जो टेस्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे, Sheena is studying for her final exam in her psychology class. For every 45 minutes that she studies, she gives herself a mini chocolate, then goes back to studying. What schedule of reinforcement is Sheena using? Variable ratio schedule, variable interval schedule, fixed interval schedule and fixed ratio schedule. बताइए इन चार शेड्यूल्स में से कौन सा शेड्यूल शीना यूज कर रही है? सभी लोग आंसर करें। बहुत ही सिंपल और सरल जवाब है, बिल्कुल ठीक जवाब है फिक्स्ड इंटरवल। क्योंकि टाइम की बात है तो इंटरवल यूज करेंगे ना कि रेशो, और क्योंकि फिक्स है, हर 45 मिनट में है, तो यानी कि fixed interval schedule. The front line treatment for schizophrenia is, schizophrenia के लिए फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट क्या माना जाता है? सभी लोग जवाब दें।
सभी लोग जवाब दें, क्या आंसर होगा? बिल्कुल ठीक जवाब है एंटीसाइकोटिक मेडिकेशंस। मेडिकेशंस जो हैं वो प्राइमरी ट्रीटमेंट फॉर्म के तौर पे स्किज़ोफ्रेनिया के लिए यूज किया जाता है। उसके अलावा जो बाकी के हैं वो भी इंपॉर्टेंट टूल्स हैं जो मेडिकेशन के दौरान में एडिशनल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं ट्रीटमेंट के लिए। बट प्राइमरी लेवल पे मेडिकेशन, एंटीसाइकोटिक मेडिकेशंस जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रॉनिक अल्कोहलिज्म में result in which amnesiac disorder? तो बताइए किस तरीके के एमनेसिक डिसऑर्डर को क्रॉनिक अल्कोहलिज्म से बहुत ज्यादा खतरा होता है। जो क्रॉनिक अल्कोहल है यानी कि रेगुलर बेसिस पे अल्कोहल को कंज्यूम करने से किस तरीके का एमनेसिक डिसऑर्डर हो सकता है, बताइए। सभी लोग जवाब दें। बिल्कुल ठीक जवाब है, बाकी लोग भी जवाब दीजिए। सो ये है आपका Korsakoff syndrome. Korsakoff syndrome, Korsakoff syndrome जो है ये आपका काफी बड़ा चैलेंज बन जाता है जब हम रेगुलरली अल्कोहल को कंज्यूम कर रहे होते हैं। अल्कोहल हमारे ब्रेन के काफी मेजर पार्ट्स को इंपैक्ट करते हुए आपका कोर्साकॉफ सिंड्रोम, जो कि एक लार्जर स्पेक्ट्रम के और सिंड्रोम्स पे, जिसपे वर्निके कोर्साकॉफ सिंड्रोम जो है उस स्पेक्ट्रम का एक पार्ट है। तो इसके साथ में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं वो कंप्लीट होते हैं। हम लोगों ने एक छोटी सी झलक देखी कि अब तक किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। दूसरी चीज मैं आपको बताना चाहूंगा <clears throat> कि जो अभी रिसेंटली आपका लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है, उस लेटेस्ट नोटिफिकेशन के हिसाब से आपकी जो नई टेंटेटिव डेट चेंज हुई है, जो कि आपको अब जो डेट आ गई है आपकी, दैट इज 28 मई 2024, और ये भी टेंटेटिव डेट है। तो आपका इस डेट के अंदर और चेंजेस भी आपको मिल सकते हैं। तो इसीलिए आपको रेगुलरली अपनी वेबसाइट को चेक करते रहना पड़ेगा ताकि आप जो हैं वो लेटेस्ट डेट को देख सकें कि कब आपका एग्जाम कंडक्ट होगा। इलेक्शन का टाइम है, बहुत सारी चीजें घट रही हैं, इस वजह से डेट को फॉर श्योर एक फिक्स्ड डेट की तरह नहीं दिया गया है।
तो आपका 28 मई 2024 ये आपकी नई टेंटेटिव डेट है for MPhil in clinical psychology entrance exam for RML to be conducted by Guru Gobind Singh Indraprastha University. उसके साथ में बुक्स रिकमेंडेशन के लिए हमने आपको ऑलरेडी बता दिया गया है कि इसमें आपको आरएमएल के प्रीवियस ईयर पेपर्स प्लस बाकी प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिलेंगे, साथ में और एडिशनल थ्योरेटिकल कंटेंट भी प्रोवाइड करा जाएगा, जिसमें आपका book one, book two, book three, book four available है, जो आप अमेजॉन पे देख सकते हैं। साथ ही साथ में हमारी वेबसाइट Power Within Psychology डॉट कॉम पे भी देख सकते हैं। अगर आप इंडिविजुअल यूनिट्स को टारगेट करने के लिए बुक्स देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपके सामने मैं कुछ बेसिक Psychology बुक्स की स्लाइड्स चला रहा हूं। आप लोग स्क्रीनशॉट लेके उन बुक्स को देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं, जो आपकी preparation में मददगार साबित होंगी। तो ये आपका पहला सेट है जिसके अंदर आपका सिसरेली Psychology की, काफ़ी लोग मॉर्गन एंड किंग इसके अलावा प्रेफर करते हैं, वो आपकी पर्सनल चॉइस है। कॉग्निटिव Psychology के लिए गलोटी की, आपकी सोशल Psychology के लिए बैरन की, ए के सिंह आपकी बेसिक टेस्टिंग और रिसर्च के कॉन्सेप्ट्स के लिए, स्टैट्स फॉर Psychology एरन और कूप का ये वाला बुक सही है, बट अभी भी कोई एक सिंगल स्टैट्स का अच्छा बुक अवेलेबल नहीं है जिससे आप जो है कंप्लीट स्टैट्स का, Psychology के स्टैट्स का preparation कर सकें। बहुत सारी बुक्स में थोड़ा थोड़ा अच्छा अच्छा कंटेंट आपको मिल जाता है। के डी ब्रूटा एक्सपेरिमेंटल डिजाइन्स बहुत ही अच्छी किताब है, साइकोलॉजिकल टेस्टिंग ग्रेगरी की अच्छी किताब है। उसके बाद में आपकी पर्सनैलिटी की थियोरीज ऑफ पर्सनैलिटी शुल्ट्स की, development across the life span Feldman का, और आपकी बायोसाइकोलॉजी पिनेल की, ये किताबें भी काफ़ी अच्छी हैं जो आपकी preparation के लिए साबित होंगी। Clinical Psychology और काउंसलिंग को टारगेट करते हुए आपका नीरज आहूजा की, बस चैलेंज ये है इस एडिशन के साथ में जो कि ट्वेंटी ईयर एडिशन है, इसके साथ चैलेंज ये है कि ये आपका D S M four T R को फॉलो करता है, ना कि डी एस एम फाइव या D S M five T R को। तो ये थोड़ा सा चैलेंज है नीरज आहूजा की किताब के साथ में, अदरवाइज बेस कंटेंट के लिए काफ़ी अच्छी किताब है। उसके अलावा आपको कोरे की काउंसलिंग और साइकोथेरेपी की किताब, Clinical Psychology के लिए हैकर और थॉर्पे की, और डी एस एम फाइव तो मस्ट ही है। डी एस एम फाइव के साथ में आप आई सी डी इलेवन का मैनुअल जो है वो कॉन्स्टेंटली क्रॉस चेक करते रहें। मान लो आप कोई एक डिसऑर्डर देख रहे हैं, मान लीजिए फीडिंग और ईटिंग डिसऑर्डर्स आप देख रहे हैं, तो एक तरफ आप डी एस एम फाइव के क्राइटेरियाज को देखें और उसके बाद में दूसरी तरफ आप आई सी डी इलेवन जो कि आप डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट से देख सकते हैं, इजीली सर्च कर सकते हैं, तो उसमें कुछ डिफरेंशिएटिंग मार्कर्स भी देख सकते हैं। तो आपको डी एस एम फाइव फोर और फाइव में क्या चेंजेस हैं, फाइव और टी आर में क्या चेंजेस हैं, ये आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ में आईसीडी इलेवन में किस तरह के पैरेलल चेंजेस हैं वो भी अंदाज़ा आपको होना चाहिए। उसके अलावा आप सभी के लिए SAFALTA क्रैश कोर्स को क्यूरेट करा गया है। जो लोग MPhil in Clinical Psychology को टारगेट करना चाहते हैं तो वो लोग ये कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं या हमारी टीम को एट eight zero one three double six double six connect कर सकते हैं। Eight zero one three double six double six six three पर टीम से कनेक्ट कर सकते हैं। जी सयनजीत, मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार अमेजॉन से बुक मंगा के देखें और चेक करें कि किस तरीके के चेंजेस हैं। सिग्निफिकेंट चेंजेस हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूं। तो जो सिंगल बुक थी और अब जो चार हिस्सों में बुक बट गई है उसके अंदर बहुत मेजर चेंजेस हैं किताब के अंदर। Okay, so this is it for today. I hope आप सभी को कंटेंट मीनिंगफुल लगा हो और हमारा कोशिश जो थी टीम Power Within की तरफ से, वो प्राइमरी कोशिश यही थी कि सभी स्टूडेंट्स को आरएमएल के एग्जाम की तैयारी करने के लिए थोड़ा सा एक समझ मिले, पेपर किस तरीके का होता है, किस क्वेश्चंस किस तरीके के आते हैं, वो चीज़ें पता होनी चाहिए। बाकी मैं आप लोगों को एक बेसिक चीज़ और एक बेसिक अंदाज़ा पेपर के एनालिसिस के बेसिस पे बता सकता हूं। <clears throat> तो जब भी हम आरएमएल के पेपर्स देखते हैं तो आरएमएल के पेपर्स में कुछ टॉपिक्स पे स्पेशल फोकस होता है, बिल्कुल ठीक बात है। क्लिनिकल और रिसर्च दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, लेकिन काफी बार डिवियंसी भी पेपर्स के अंदर देखी गई है जो कि आपका साइकियाट्री के कॉन्सेप्ट्स की तरफ भी मुड़ जाते हैं। तो इसलिए अगर आप आरएमएल को मेजरली फोकस करते हुए तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों का Clinical Psychology वाला पार्ट काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर हो गया है, तो साइकियाट्री वाले पार्ट पर भी खास ध्यान दें, जिसके लिए आप कुछ साइकियाट्री की बुक्स पैरेलली पढ़ सकते हैं। दूसरा, आपको काफ़ी क्वेश्चंस ऐसे देखने को मिलेंगे जो आपको ऐसा लगेगा अच्छी तैयारी करने के बाद में भी कि आ, मेरे को तो ये टॉपिक मैंने कहीं देखा ही नहीं है, ये नाम मैंने कहीं सुना ही नहीं है। तो इस तरीके के बहुत सारे चैलेंजेस जो हैं वो आपको पेपर के अंदर देखने को मिल सकते हैं। आपको उनसे नहीं घबराना, वो चार पांच क्वेश्चन से नहीं घबराना। रिमाइंडर जितने भी क्वेश्चंस हैं जो आपके ज्यादातर मॉडरेट लेवल के हैं और कुछ आपके चैलेंजिंग लेवल के हैं, उनको ध्यान देना है। तो आप ज्यादातर क्वेश्चंस, मुझे जहां तक लगता है कि अगर आपने एवरेज तैयारी करी है, आपको समझ है कॉन्सेप्ट्स की, टॉपिक्स की, तो आप अराउंड थर्टी टू फोर्टी परसेंट पेपर आराम से कर सकते हैं।
आपने अच्छे से तैयारी करी है और आपको कॉन्सेप्ट्स का अंदाज़ा है, NET JRF के आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अच्छे से लगाए हुए हैं, आपने प्रैक्टिस क्वेश्चंस करे हुए हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करे हुए हैं, तो आपके क्वेश्चंस रिपीट भी काफ़ी होते हैं। मतलब अगर अदर जो आपके MPhil के एग्जाम्स होते हैं उनके क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलते हैं, तो आपको और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस MPhil के अटेम्प्ट करने चाहिए। तो ऐसा अगर आपने सब कुछ किया हुआ है तो अराउंड आपका 70 टू 80% का स्कोर आपको देखने को मिलेगा। अब अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो रीच 90 के परसेंट के आसपास है, तो ऐसे में इस रीच को क्या किया जाए? जब अच्छी मेहनत को हम 70 और 80 पे देख रहे हैं तो 90 के लिए क्या किया जाएगा? 90 के लिए चाहिए आपको रेगुलर रिगरस रिवीजन, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो दिखने से लग रहे हैं, क्योंकि आपने तैयारी करी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे हैं, तो ऐसे टॉपिक्स, ऐसे क्वेश्चंस जो आपको लग रहे हैं इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चंस को भी याद किया जाए। क्योंकि एग्जाम में कॉन्सेप्ट की समझ एक हिस्सा है, लेकिन कॉन्सेप्ट को अच्छे से याद करना यह दूसरा मेजर हिस्सा है। कॉन्सेप्ट जब तक अच्छे से याद नहीं होगा, उनके सीक्वेंसिंग, उनकी चीजें, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। Plus no common sense mistakes, जो बेसिक आपकी कॉमन सेंस की बेसिक जो मिस्टेक्स आपकी हो जाती हैं, आप ध्यान नहीं देते, आप जल्दबाजी में पेपर पढ़ते हो, तो अपने कॉमन सेंस के हिसाब से कुछ ऐसी मिस्टेक्स आइडेंटिफाई करिए जो मिस्टेक्स आप जनरली पेपर में करते हैं और उनको अवॉइड करने के रास्ते बनाइए। अगर जल्दबाजी में पेपर पढ़ते हो तो स्मार्ट तरीके से पेपर को जल्दी पढ़ने का तरीका निकालिए। दूसरा तरीका देखिए कि जो क्वेश्चंस आपके इजी लेवल के हैं उन क्वेश्चंस में भी आप एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करें। एलिमिनेशन मेथड आपके क्वेश्चन के करेक्ट होने के चांसेस को बढ़ा देता है। काफी बार हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, सही आंसर मार्क कर देते हैं, लेकिन बाद में जब हम पेपर में चेक करते हैं तो हमको अरे यार गलती हो गई। ये चीज आप बार-बार खुद के साथ ना करें, इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एलिमिनेशन मेथड को मैक्सिमम लेवल पे यूज करना। ऐसा नहीं है कि चैलेंजिंग आए क्वेश्चन तो ही एलिमिनेशन लगाया जाए, एलिमिनेशन लगा के आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं कि पेपर कितना ठीक है। <coughs> कोशिश करें कि 80 टू 90% पेपर जो है वो तुक्का रहित रहे, यानी कि आपको तुक्के ना लगाने पड़े 80 टू 90% पेपर में, ये बहुत ध्यान रखना है। और जो तुक्के लगाने हैं उन तुक्कों को स्मार्ट रखना है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है नहीं, तो इस वजह से तुक्के वाली चीज को स्मार्ट रखना है, मगर केवल तुक्के के भरोसे एग्जाम में नहीं बैठना है। तो ये बहुत चीजें ध्यान रखनी है। कम से कम आपका 80 टू 90% पेपर की समझ आपको खुद होनी चाहिए, उसके बाद तुक्के आपकी मदद कर सकते हैं सिलेक्शन में, ठीक है।
सो विद दिस, हाँ, अगर आपके पास फोर बुक सेट है सयनजीत तो आपको फिर ज़रूरत नहीं है। अगर फोर बुक सेट है तो फिर आपको ज़रूरत नहीं है अपग्रेड करने की। ओके निशा, सो आप प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस को आप Power Within के ऐप के प्लेटफॉर्म को देख सकते हैं जहाँ पे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। आप बुक सेट को देख सकते हैं जिसके अंदर क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। और अगर मान लीजिए आप अपने लेवल पे देखना चाहते हैं तो आप NET JRF के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। NET JRF के क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के होते हैं। इवन पिछले पाँच सात सालों के अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर्स कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि MPhil एग्जाम्स में नेट के प्रीवियस ईयर पेपर्स भी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी रिपीट होते हैं। तो आपके ऊपर है आप तैयारी कहाँ से करना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं, या क्वेश्चंस कहाँ से लगाना चाहते हैं। बस इतना ध्यान रखिए कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे क्वालिटी के क्वेश्चंस आपको लगाना है, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, सो विद दिस आप सभी के डाउट्स और क्वेरीज भी पूरे होते हैं। So thank you so much everyone. फिर आप लोगों से आगे कनेक्ट करते हैं हम लोग, और कोई भी अगर चैलेंज या कुछ भी क्वेरी हो आपको तो आप वो Power Within Psychology के टीम मेंबर्स से कनेक्ट कर सकते हैं ताकि आपकी क्वेरीज को पूर्ण विराम मिल सके। Thank you so much everyone, thank you.